हेलो गईस कारपेंटर करनाल में आपका सुवागत करते हैं आज आपको दिखाएंगे डूम के अंदर स्लेप फॉल्डिंग स्लेप कैसे डालते हैं और यह स्लेप फॉल्डिंग स्लेप है बिल्कुल फॉल्ड स्लेप है अभी आपको दिखाएंगे कैसे हम इसको डालते हैं य दूम के अंदर जिसको रोषनी के लिए चोडते हैं उसके अंदर यह हमने स्लेफ डालती है, और कीचन के अंदर से डरोर है और उसके अंदर हमने इस फोल्डिम डालती है और प्लीस वीडियो को पुरा देखें और चैनल पर नियों हो तो चैनल को सब्क्राइबर करें और वीडियो लाइक करें, वीडियो पे कमेंट करें, आके देखें डूम के अंदर सलेप कैसे डालती है, फोल्डिंग सलेप है, दोनों सैट बटन लगा के फोल्ड रख देते हैं, और सरमाई का दोनों सैट लगा देते हैं, पेश्ट कर देते हैं, प्लेज वीडियो को पूर नहीं दिखा रहे हैं आपको जो रोस्नी के लिए डूम होता है तिस्रे मिंजल से आता है तिस्रे मिंजल से रोस्नी आती वो दिखा रहे हैं डूम। यह किचन के अंदर से है और और इसमें हमने तीन सलेव डाल दी है और यह आपको दिखा देते हैं किचन की यह किचर है और इसके अंदर दरवाज़ा डोर है और उसके अंदर हमने यह सलेव पे डाल दी है पर यह सलेब पर हमने दो फूट गहरी डाल दिया है और इसमें किचन का ही समान रखके जाएगा बड़े बड़े डबे और गरव गरह सारा समान रखके जाएगा भी दिखा देते हैं होल्डिंग शलेव में निच्छ हमने लाही का बटन लगा दिया है पट्टी लगा दिये और बार निकाल सकते हैं फोल्डिंग सुलेव हैं तीन सिलेव फोलॡिंग सिलेव हैं नीज व्यडियो पसंद आए तो like कमेंट करें और चैनल के नहीं हो तो चैनल को सबस्ट्राइब करें है और चुछ ने कि कैसे डाल दिए और इस अम ने सनमाई का पेश्ट कर दिये ऊपर सनमाई का पेश्ट की एंदर वाली है ओरुए रब सन्माई का है अंदर रवाली सन्माई का होती है by अउर्छी पट्टा लेए अगर रॉय यह नहीं यह पटटी होती है औधर कम और इसको कई लिए समेधक साथ के आप की इसकेर नंग theyЧто लिए लेग साया कि दब्रे। कितने मर्जी रखो। और यह Pak अने में प़्ायबूर की और इसके पर हमने यह सलेप रखी आभी आफको सारी शलेपे दिखहरे हैं। यह सारी शलेपे नहीक है कि हम प्लाई वोड की आपे हमें पर जारु यह 늦्स लिकाती है और फोल्डिंग स्लेप हैं प्लीज जूडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइबर करें और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को कि सब्सक्राइब करें और बैल अकन जरूर दबाएं कि आपको दिखा रहे हैं सलेप के और जोओं अब आट कर दो नो आपोड़ा कि दा रहे हैं इसलिए देखा रहे हैं कि यह यहों अले कि की आए है हुं है